कितनी अजीब मंतक है ना हमारे दिमाग की कि हम समझोता चाहते हैं जब हम गलत होते हैं और हम इनसाफ चाहते हैं जब दूसरे गलत होते हैं यकीन जानिये हारना सीख लेंगे तो जीत रोती पीटती खुद बखुद आपके पहुँच जाएंगी इनसान की इनसानियत तब खत्म होती है जब उसे दूसरों के दुखों पर हसी आने लगे हमें जेब नहीं देता कि हम किसी के दर्द की दर्जाबंदी करें जिन लोगों की जिन्दगियों में हम रोशनी की एक किरन तक न बिखेर सकें फिर हम उनके मरने के बाद उनकी कबरों पर जाकर चिरागा क्यों करते हैं जिस मौशरे में सब चलता है वो मौशरा मुश्किल से चलता है जानते हैं अफसोस की बात क्या है पड़ोसी के बच्चों की भूग और फाके से अंजान रहना लेकिन उसकी बीवी और बेटी की हरकतों से वाकिफ रहना हमारे मौशरे का पसंदीदा मश्खला है इनसान को अच्छी सोच पर वो इनाम मिलता है जो उसे अच्छे आमाल पर भी नहीं मिलता भुरा मत मानना मगर हम लोग बहुत अजीब है बन सवर कर मस्जिदों, मंदिरों, गुर्दवारों में बहुच जाते हैं वहां पहुच कर जूते बाहर उतारते हैं और अपना घुरूर लेके अंदर चले जाते हैं फिर हमारी आँख कही, कान कही, दिल कही और दावा ये है हम सब का, कि हम सचे बादशा की तलाश में हैं ऐसी अबादतों से रब थोड़ी मिलता है सारा खेल तो एक सांस का है वो सांस जिसमें कोई खाहिश न हो, कोई लालच न हो वो सांस जिसमें तेरी जात भी न हो तब हमारा रब पर्दा हटा देगा नसीहत कीजिए मगर नसीहत शर्मिंदा करने के लिए ना हो मकसद दस तक देना हो दर्वाजा तोड़ना ने अक्सर हालात में नाकामी की वज़ा ये होती है कि इनसान फौरन काम्याबी चाहता है खुर्बत इनसान को अपने ही शहर में ऐसा अजनभी बना देती है कि लोग पहचानने से इनकार कर देते है वक्त के साथ साथ शकल तो बदल जाती है लेकिन फित्रत नहीं बदलती बद आदमी बदी ना भी करे तब भी बद है और नेक आदमी नेकी ना भी करें तो भी नेक है खौफ को अपनी तरफ से ताकत फराहम करना बंद कर दो खौफ खत्म हो जाएगा इनसान कितना अजीब है जिन्दगी फिरॉन जैसी और इबादत मूसा जैसी चाहता है हमारे मौशरे में कुछ लोग सुनते कुछ है समझते कुछ है और बोलते कुछ है ऐसे लोगों से होश्यार रहे फातिहा लोगों के मरने पे नहीं एहसास के मरने पे पढ़नी चाहिए क्यूंकि लोग मर जाएं तो सबर आ जाता है मगर एहसास मर जाएं तो मौशरा मर जाता है मैंने अपनी जिन्दगी में चंद बाते सीखी है माबाब के इलावा कोई वफदार नहीं इज़त सिर्फ पैसे की है, इनसान की नहीं गरीब का कोई दोस्त नहीं बनता इनसान जिसके लिए दिल से मुखलिस हो, वो दोका देता है और लोग अच्छी सीरत के बजाएं, अच्छी सूरत को तरजी देते हैं हम अपने रब को एक मानते हैं लेकिन अफसोस हम अपने रब की एक नहीं मानते हैं